ना तो रामानंद ने रविदास कबीर को अपना कभी शिष्य बताया है और न ही रविदास कबीर रामानंद को अपना कभी गुरु बताया है। फिर भी इन दोनों संतों को रामानंद जी का शिष्य बनाया गया। क्यों? यह सोचने वाली बात है। आइए उसी पे चर्चा करते हैं। रामानंद और उनके शिष्यों के राम दशरथ के पुत्र थे, लेकिन रविदास जी और कबीर जी को दशरथ के पुत्र राम से कोई मतलब नहीं था। कबीरदास और रविदास जी की हर रचना ब्राह्मणवाद का खंडन करती है, जबकि रामानंद और उनके चेले ब्राह्मणवाद का समर्थन करते हैं। अब समझ में नहीं आता है कि रविदास जी और कबीर जी रामानंद जी से संस्कृत की शिक्षा लेकर अचानक अंग्रेजी कैसे बोलने लगे। लीजिए आप खुद ही देखिए। रविदास जी को सिखाया गया कि पूजे ही विप्र सकल गुणहीना, शूद्र न पूजे ही वेद प्रवीणा। लेकिन रविदास जी अपनी रचना में कुछ और ही कहते हैं, ब्राह्मण मत पूजिए जो होवे गुणहीन, पूजिए चरण चंडाल के जो होवे गुण प्रवीण। रविदास जी को पढ़ाया गया कि कर्म कर, फल की इच्छा मत कर, लेकिन रविदास जी कहते हैं कि कर्म बंधन में बधे रहियो, फल की न तजियो आस। रामानंद जी ने रविदास जी को पढ़ाया दशरथ के पुत्र राम के बारे में, लेकिन रैदास जी के राम आप खुद देखिए। रैदास हमारे राम जी दशरथ के सुत नाही, राम रम रहियो हमी में बसे कुटुंब माही। यानी मेरा राम वह राम नहीं जो दशरथ का बेटा है, मेरा राम तो मेरे रोम रोम में है, मेरे कर्म में है। रामानंद जी ने सिखाया ढोल गंवार शूद्र पशु नारी, सकल ताड़न के अधिकारी। लेकिन रविदास जी कहते हैं, कहे रविदास सुनो भाई संतो, ब्राह्मण के हैं गुण तीन, मान हरे धन संपत्ति लूटे और मती ले छीन। ऐसे ही रविदास जी के और भी बहुत सारे दोहे हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि रामानंद की विचारधारा में और रविदास जी की विचारधारा में जमीन आसमान का अंतर था। दो दिशाओं का अंतर था, एक पूरब जाती थी तो एक पश्चिम जाती थी। शिक्षा लेने की बात सोचना भी मूर्खता है। और कबीरदास जी के बारे में तो दुनिया जानती है कि वे बिना छीले ही बांस घुसेड़ देते थे, फिर भी बर्दाश्त करके पाखंडियों ने उन्हें रामानंद का शिष्य बना दिया। ये सोची समझी रणनीति थी ताकि इन दोनों महापुरुषों की शिक्षाओं का जनता पे कोई असर न होने पाए। दुर्भावना बस कबीरदास जी के जन्म को लेकर जनता में भ्रम फैलाया गया और उन्हें अपमानित करने के लिए उनके जन्म के साथ ब्राह्मणी महिला का गपोड़ घुसेड़ा गया। उनका जन्म एक मुस्लिम जुलाहे परिवार में हुआ था। धर्मांतरण से पहले उनके पूर्वज कोली या कोरी थे। आठवीं शताब्दी के पहले कोली या कोरी बुद्ध सभ्यता संस्कृति को मानते थे, समण परंपरा को मानते थे, लेकिन ब्राह्मणवाद के आतंक से अपने सम्मान की रक्षा के लिए मुस्लिम धर्म अपना लिया। आठवीं शताब्दी के पहले भी कोली या कोरी बुनकरी का काम करते थे। धर्म परिवर्तन के बाद भी वे बुनकरी का काम करते हैं, जिन्हें जुलाहा कहा जाता है। मगहर के बारे में प्रचार किया जाता है कि जो मगहर में मरेगा वो सीधे नर्क को जाएगा, इसलिए मरने के लिए लोग काशी आते हैं। अब समझने वाली बात यह है कि आखिर ये मगहर है क्या। पूर्वी और उत्तरी भारत में बौद्ध भिक्षुओं को मग कहा जाता था या मघ कहा जाता था। तो मग मतलब बौद्ध भिक्षु। हर मीन्स पहले घर होता था। आज भी बोलचाल की भाषा में बोला जाता है, जैसे नैहर, पीहर, ममहर, ननहर, हर हर महादेव। कुछ समझ में आ रहा है? पीहर किसको कहते हैं, नैहर किसको कहते हैं? माता पिता का घर या पिता का घर, ममहर मामा का घर, ननहर नाना का घर, हर हर महादेव मतलब घर घर महादेव। तो समझ में आ गया, हर का मतलब घर होता था पहले। उसी तरह मगहर का मतलब हुआ बौद्ध भिक्षुओं का घर। लेकिन पाखंडियों को बौद्धों से इतनी ज्यादा चिढ़ थी कि उनको अपमानित करने के लिए, जनता को उनसे दूर करने के लिए तमाम काल्पनिक कथा कहानियां रच दिए और उसका खूब प्रचार करते थे। उसी का एक नमूना है कि मगहर में अगर मरोगे तो नर्क को जाओगे। अब सोचने वाली बात यह है कि कबीरदास अपने अंतिम दिनों में मगहर क्यों चले गए? इसीलिए चले गए कि मगहर में कबीरदास की विचारधारा के लोग रहते थे, वे वहां आते जाते थे। अब कुछ लोग सोचेंगे कि बनारस में सारनाथ तो खुद बौद्ध गढ़ था, तो कबीरदास को मगहर जाने की क्या आवश्यकता पड़ी? तो इसका सीधा सीधा उत्तर है कि कबीरदास के जन्म से बहुत पहले सारनाथ को पूरी तरीके से नष्ट किया जा चुका था और बनारस पे पाखंडियों का पूरी तरीके से कब्जा था। बनारस में ब्राह्मणवाद का बोलबाला हो चुका था, लेकिन मगहर, गोरखपुर, कुशीनगर साइड में बौद्धों के लिए थोड़ी शांति थी। और उससे भी बड़ी बात यह है कि बोधिसत्व गुरु गोरखनाथ गोरखपुर में ही तो रहते थे, जो मगहर से सटा हुआ है, संत कबीर नगर से सटा हुआ जिला है। हालांकि उस समय गुरु गोरखनाथ जी नहीं थे, लेकिन उनकी विचारधारा जिंदा थी। उसी शांति के तलाश में कबीरदास अपने अंतिम दिनों में मगहर चले गए। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कबीरदास और रविदास जी ब्राह्मणवादी विचारधारा के कितने खिलाफ थे कि उनका एक साथ उठना बैठना भी असंभव है। लेकिन पाखंडियों द्वारा जनता को गुमराह करने के लिए इन दोनों महापुरुषों को भक्ति काल का कवि बताकर प्रचारित प्रसारित किया गया। इसी के साथ अपनी बातों को समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय जोहार, जय संविधान, जय विज्ञान।